नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए जो प्लान लेके आया हूँ वो आपका है बत्तीस बाई चालीस के प्लाट के ऊपर है। बत्तीस बाई चालीस प्लाट का जो मेजरमेंट है वो है बत्तीस फीट इसकी चौड़ाई है प्लाट की और इकचालीस फीट इसकी लंबाई है। दोस्तों बात यह है कि प्लान को आपको समझना होगा लास्ट तक पूरा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। वास्तुशास्त्र के अनुसार मैंने बहुत मेहनत करके ये प्लान रेडी किया है। आप ये प्लान समझ लोगे तो आपको कोई और प्लान देखना नहीं पड़ेगा। अगर घर बनाना ही है तब तो आपको समझना ही होगा, वरना आपकी मर्जी। तो दोस्तों बात ऐसी है कि आगे से इसके जा रही है मेन रोड, ठीक है। नौ इंच की मोस्टली भारत में नौ इंच की आपके बाहर की जो दीवारें होंगी वो नौ इंच चौड़ी होगी, अंदर की दीवारें होंगी वो चार से पाँच इंच चौड़ी होती है। घर का खर्चा आएगा कम बनाने में, ठीक है, और मजबूत दीवारें बनेगी। यहाँ से मेन रोड जा रही है, रोड से हम जैसे घर के अंदर एंटर करेंगे, जैसा कि ये मकान आपको दिख रहा है, मैंने दिखा रखा है वास्तु का, ईस्ट फेसिंग यानी पूर्व मुखी मकान है। तो वास्तु के अकॉर्डिंग यहाँ से हम घर के अंदर एंटर करेंगे, यहाँ आपका बन जाएगा लोहे का गेट। लोहे का गेट बनते ही आपके ये हमने छोड़ा है पार्किंग का एरिया। पार्किंग एरिया में आपके आराम से आपकी फोर व्हीलर आराम से खड़ी हो जाएगी। काफ़ी बड़ा हमने पार्किंग का एरिया दिया है। ये आपकी होगी पार्किंग, ये आपकी होगी पार्किंग। पार्किंग एरिया का जो मेजरमेंट हमने रखा है वो आपका है ग्यारह फीट बाय बीस फीट। काफ़ी बड़ी पार्किंग है, आराम से four wheeler, scooty, two wheeler जो भी आपके पास है वो आप आराम से खड़ी कर सकते हो। आगे में हमने दो फीट के करीबन थोड़ी स्पेस छोड़ी है इस दीवार से, ये वास्तु के अकॉर्डिंग शुभ रहेगी। विंडो वगैरह भी आपकी खिड़की वगैरह खुल सकती है। अब चलते हैं घर के अंदर। यहाँ से हम घर के अंदर एंटर करेंगे। ये है घर के एंटर पॉइंट। यहाँ आपकी लगेगी लकड़ी की चौखट। यहाँ से एंटर करते ये आपका आ गया बड़ा सारा आंगन, यानी कि जिसको आप हॉल भी बोलते हो। तो ये आपका हो गया हॉल, मतलब आंगन। ये आ गया अपने घर का आंगन। आंगन का जो आपका मेजरमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। सत्रह बाई बीस फीट का ये हो गया आंगन। सत्रह बाई बीस फीट का आंगन हो गया। आंगन में ये आपकी होगी सीढ़ियाँ, ऐसे ही आपकी सीढ़ियाँ छत के ऊपर जाएगी और ऐसे गोल घुमाई में आपकी सीढ़ियाँ छत पर खुल जाएगी। बहुत सुंदर सीढ़ियाँ लगेगी आंगन में। सीढ़ियों के नीचे का पूरे पोर्शन में आप सोफे वगैरह लगा सकते हैं। सीढ़ियों के नीचे जो हॉल रहेगा उसमें हमने ये आपको दिख रही है खिड़की बाहर रखी है जो आपकी रोड पर ओपन होगी। बहुत रोशनी आएगी हॉल में, काफ़ी अच्छा हॉल रहेगा। अब चलते हैं दोस्तों हॉल के ठीक सामने। हॉल के ठीक सामने हम जाएंगे तो यहाँ पर हमने एक रखा है, एक ये रूम रखा है और एक रूम रखा है ये। तो सबसे पहले मैं आपको ये रूम दिखा देता हूँ। ये आपका गेस्ट रूम है, ये आपका हो गया कमरा।
ये कमरा हो गया, कमरे में दो खिड़कियाँ, एक खिड़की इधर है और एक खिड़की इधर है। ये कमरा आपका हो गया दस बाई दस का गेस्ट रूम है। ये मेहमानों के लिए कमरा हो गया, काफ़ी रोशनीदार कमरा होगा और अच्छा सुंदर कमरा लगेगा। इसके बाद वापस चलते हैं हम हॉल में। हॉल में जाने के बाद एक हमने कमरा और रखा है, ये आपका एक कमरा और रखा है हमने। ये भी हमने रखा है दस बाई दस का, यानी दस फीट चौड़ा है, दस फीट लंबा है ये कमरा। इसकी एक खिड़की आप देख रहे हो, मैंने आपको दिखाने के लिए अच्छे से समझने, आप समझ में आए इसलिए ये खिड़की आपको दिखा रखी है। फिर वापस आओ आप आंगन में। आंगन से आप जाओ सीधे, सीधे जाओगे तो ठीक सामने हमने लेटरिन घर और बाथरूम रखे हैं। ये आपका लेट बाथरूम सीधा आपके एकदम सामने ओपन होगा, कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं है। छः बाई पाँच फीट का, छः फीट लंबा, पाँच फीट चौड़ा, ये आपका लेटरिन बाथरूम हो गया। इसकी एक जो हवा आने के लिए खिड़की है वो पीछे रखी है, वेंटिलेशन विंडो। एकदम आपके वास्तु के अकॉर्डिंग ये प्लान है। उसके बाद में ये कॉर्नर है आपका, इस कॉर्नर पर हमने एक कमरा और दिया है। ये कमरा हमने आपको दिया है सोलह बाई सोलह बाई दस फीट का। ये आपका एक कमरा और हो गया। तो टोटल आपके कमरे हो गए तीन। इस कमरे की आप देख रहे हैं दो खिड़कियां मैंने रखी है, एक खिड़की इधर की गली में और एक खिड़की बैक की गली में आपकी रोड पर खुल जाएगी। कमरे में रहेगी बहुत अच्छी रोशनी और वास्तु के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा प्लान है ये। तो फ्रेंड फिर आप आइए इस कमरे से ठीक बाहर ऐसे आके ऐसे टर्न लेके यहाँ आइए। तो यहाँ मैंने आपके लिए रखा है चौथा कमरा। तो ये आपका हो गया कमरा नंबर चार, ये आपका रूम हो गया। इसका जो मेजरमेंट है दस बाई ग्यारह फीट का ये रूम है। तो आपके चार तो रूम दे दिए हमने, ठीक है। ये लेटरिन बाथरूम सीधा सामने दे दिया, पार्किंग हो गई। तो और इस रूम में हमने दिया अटैच लेट बाथ, ये आपका अटैच लेट बाथ हो गया। ये आपका अटैच लेट बाथ होगा छः बाई चार फीट का, यानी चार बाई छः फीट का अटैच लेट बाथ आपका हो गया। इस रूम की एक खिड़की देख रहे हो पीछे और इस लेटरिन बाथरूम की भी पीछे। तो दोस्तों चार तो आपके रूम दे दिए मैंने, है ना। बत्तीस बाई चालीस के प्लाट में अच्छे अच्छे रूम है। लेटरिन बाथरूम एक में अटैच दे दिया, एक कॉमन दे दिया, सीढ़ियाँ घुमाओ में आंगन में दे दी, काफ़ी बड़ा आंगन यानी हॉल दे दिया आपका, पार्किंग एरिया आपका दिया हुआ ही है। और ये आप जो छोटा सा देख रहे हैं ये स्पेस बचा हुआ है, ये आपका हमने स्टोर रूम दिया है, ये आपका स्टोर रूम दिया है जो आपकी सीढ़ियों के नीचे इस हॉल में इसका गेट लग जाएगा। ये आपका स्टोर रूम होगा चार बाई पाँच का ये स्टोर रूम है, छोटा सा स्टोर रूम है, तो कोई भी आप सामान रख सकते हो।
और पूजा घर अगर आपको बनाना है तो पूजा घर आपका यहाँ पर बन सकता है, यहाँ बना सकते हो या यहाँ आप ओपन पूजा घर बना सकते हो। यहाँ पूजा घर की आजकल अलमारी आती है, वो आप लगा लीजिए। वास्तु के अकॉर्डिंग ये कॉर्नर उचित है तो यहाँ पर आप लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पार्किंग एरिया अच्छा सा हो गया, इधर आप छोटा सा गार्डन लगा लीजिए, बहुत सुंदर आपका घर बनेगा। और मित्रों मैं आपको बता दूं, बहुत अच्छा ये आपका प्लान है। ऐसे प्लान और देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना मत भूलिए वीडियो को बिल्कुल भी, ठीक है।